हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। तो बच्चों आज की जो क्लास है उसमें एक्सरसाइज 9.2 करने वाले हम applied mathematics class 12 probability chapter. अब यहाँ पर जो एक्सरसाइज हम करेंगे उससे पहले थोड़ा सा हम यहाँ पर सीख लेते हैं कि यहाँ पर जो हमें निकालना है, हमें निकालना पड़ेगा mean, variance और standard deviation. अच्छा, इसके लिए हमें probability distribution की जरूरत पड़ेगी और probability distribution हम कैसे बनाएंगे वो तो ऑलरेडी हम सीख चुके हैं, जो हमने लास्ट क्लास करी थी, जो लास्ट वीडियो था उसमें आपने समझा होगा कि probability distribution आपको किस तरह से बनाना है। अगर वो आपने मिस कर दिया है तो भाई सबसे पहले जाके जो पहले वाला वीडियो है ना 9.1 का जो बेसिक है उसको आप देख लीजिए, क्योंकि 9.1 के बेसिक में हमने बताया हुआ है कि probability distribution आपको किस तरीके से क्रिएट करना है। जब आप probability distribution बना लोगे, बनाने के बाद फिर आपको निकालना होगा mean, variance या standard deviation. तो वो आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं। उसके पहले फार्मूलाज आपको बता रहा हूँ, ठीक है, छोटे छोटे फार्मूलाज हैं क्योंकि उनके डेरिवेशन पे नहीं जा रहे हम, फार्मूला के फार्मूला आया कैसे हम उसके डेरिवेशन पे नहीं जा रहे, वो हमारे अभी एक तरह से आप कह सकते हो कि आउट ऑफ द सिलेबस है, वो आपको नहीं करना, ठीक है। हमें सिर्फ यहाँ पर निकालना है, सबसे पहले हमें निकालना है यहाँ पर मीन, ठीक है। अगर हम मीन
आगे कंटिन्यू करने से पहले मैं एक बात आप लोगों को शेयर करना चाहता हूं कि अगर आपके भाई बहन या आप खुद Class 10th में पढ़ते हैं और BOARD EXAM की प्रिपरेशन कर रहे हैं, अब BOARD EXAM की प्रिपरेशन करने के लिए सबसे बेस्ट तरीका होता है, आपने जब कोर्स पूरा अपना कवर कर लिया उसके बाद सबसे बेस्ट तरीका होता है कि SAMPLE PAPERS आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो। अब सैम्पल पेपर मार्केट में बहुत सैम्पल पेपर है, हर तरह के सैम्पल पेपर हैं, लेकिन आपको आ, कोशिश करनी है कि ऐसे सैम्पल पेपर्स लेने के लिए जिसके अंदर क्वेश्चन की क्वालिटी अच्छी हो और क्वेश्चन में मतलब आप उन सैम्पल पेपर्स को करके अपने आप को इतना कॉन्फिडेंट समझ पाएँ कि आप BOARD EXAM के अंदर बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। तो ऐसे एक सैम्पल पेपर है जिसके बारे में आपको मैं बताना चाहता हूँ कि एक EDUCAZONE कंपनी है, उसका सैम्पल पेपर आ, वो मार्केट में अवेलेबल है। ये जो सैम्पल पेपर्स है हमारे पास, EDUCAZONE company CBSE class 10 sample paper, आपको सारे सब्जेक्ट्स के सैम्पल पेपर इनके मिल जाएंगे, ठीक है। आपको यहाँ पर social science, mathematics, Hindi, English और साइंस सारे सैम्पल पेपर्स अवेलेबल हैं और आपको अमेजन, FLIPKART, स्नैपडील जहाँ से भी आप परचेज करना चाहें परचेज कर सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ से जाके आप सैम्पल पेपर परचेज कर सकते हैं। क्योंकि सैम्पल पेपर जब आप प्रैक्टिस करते हैं तो आप जैसे एग्जाम के अंदर आप करने वाले हैं उसी तरीके से आप प्रैक्टिस कर पाते हैं और अपने आप को कॉन्फिडेंट कर पाते हैं कि हाँ एग्जाम के अंदर आपका जो टाइम मैनेजमेंट है वो सही होगा। कई बार ऐसा होता है कि क्वेश्चंस आप अलग अलग वैसे प्रैक्टिस करते हैं तो आप वैसे तो कर लेते हैं, लेकिन जब टाइम फ्रेम की बात आती है तो उस टाइम फ्रेम के अंदर क्वेश्चन जो पूरा आपके कंप्लीट करना होता है पूरा पेपर, वहाँ पर आप लैक कर जाते हैं। तो उसके लिए सैम्पल पेपर्स प्रैक्टिस करने बड़े इंपॉर्टेंट हैं और सैम्पल पेपर्स अच्छे सैम्पल पेपर करने बड़े इंपॉर्टेंट हैं कि सैम्पल पेपर्स के अंदर जो क्वेश्चन की क्वालिटी है वो ऐसी होनी चाहिए ताकि आप BOARD EXAM में जैसे आपको क्वेश्चंस मिलने वाले हैं लगभग उसी टाइप के या उसी लेवल के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, तब आप ज़्यादा अच्छे तरीके से अपने आप को प्रिपेयर कर पाएंगे। तो जो भी स्टूडेंट्स Class 10th की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वो ये सैम्पल पेपर्स ज़रूर यहाँ पर परचेज कर सकते हैं, इनको देख सकते हैं और आपको इनको परचेज करने के लिए जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल होगा।
ठीक है, अगर हम मीन की बात करें तो मीन का फार्मूला क्या बनेगा इसमें, जो आप probability distribution बनाते हो, जब हम probability distribution बनाते हैं तो हमारे पास कुछ इस तरह से एक टेबल आ जाती है।
ठीक है, ये आ गया x, ये आ गया पी एक्स। तो यहाँ पर आपके पास x one, x two, x one, x की मतलब वैल्यू कुछ भी हो सकती है। यहाँ पर मान लो सपोज मैं वन टू थ्री इस तरह से कोई वैल्यू ले रहा हूँ, यहाँ पर इसकी Probability आ गई है वन बाई टू और one by four, one by four, ये डिस्ट्रीब्यूशन आ गया आपके पास। अब पूछा गया आपसे इसका मीन क्या है, तो मीन के लिए आपको क्या करना है, जो Probability है उस Probability को उसके x से मल्टीप्लाई करना है और फिर जो भी आएगा उन सबका आपको सम कर देना है। यानी जो ये दोनों कॉलम है, इन दोनों कॉलम को मल्टीप्लाई करके आप लिखेंगे one into one by two, two into one by four, three into one by four, और जो भी आंसर आएगा उसका आप सम कर देंगे। सम करने के बाद जो आएगा आपके पास वो बन जाएगा मीन। दूसरी चीज़ हम यहाँ पर निकालेंगे वेरिएंस। अब इस अच्छा इस मीन को हम इससे भी डिनोट कर सकते हैं, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स। इसको शॉर्ट फॉर्म में ऐसे लिख सकते हैं या फिर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स। तो जैसे भी क्वेश्चन में पूछा गया हो उस तरीके से आप यहाँ पर फाइंड कर सकते हैं। तो जब हम यहाँ पर देखो ई एक्स लिखते हैं, ई एक्स का मतलब है कि आपको एक्स को एज इट इज़ रखना है और उसको पी से मल्टीप्लाई करना है। क्योंकि जब हम वेरिएंस का फार्मूला करेंगे तो वेरिएंस का फार्मूला मैं आपको इसी वाले पैटर्न से बता रहा हूँ। वेरिएंस का फार्मूला क्या बनेगा, ये होता है E X square minus E X का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ई एक्स का स्क्वायर है, यानी एक्स का स्क्वायर करना है, स्क्वायर करने के बाद आपको पी से मल्टीप्लाई करना है। यानी इसको अगर मैं इस फॉर्मेट में लिखूं तो ये कैसे बनेगा, समेशन ऑफ पी आई और एक्स आई स्क्वायर माइनस ये आपके पास बन गया sigma P I X I इसका होल स्क्वायर। ठीक है, ये तो यही वाली टर्म आ गई। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर पहले आपको एक्स आई का स्क्वायर करना है, स्क्वायर करने के बाद फिर आपको Probability से मल्टीप्लाई करना है, फिर जो हमारे पास रिजल्ट्स आएंगे उन सबका सम करेंगे, सम करने के बाद आपके पास ये वेरिएंस बन जाएगा। अब वेरिएंस हमने निकाल दिया तो उसके बाद निकालेंगे standard deviation. जो standard deviation आप निकालोगे तो इसके फार्मूले में, जैसा हमने पीछे भी पढ़ा था, जब standard deviation हम निकालते हैं तो वो सिंपली क्या होता है, वेरिएंस का स्क्वायर रूट होता है। तो जो भी आप वेरिएंस निकालोगे उसका स्क्वायर रूट कर देना, वो बन जाएगा standard deviation. बस ये तीन चीज़ें आपको इसमें और करनी है। Probability distribution तो बनाना ही बनाना है, जो हमने 9.1 में किया है वो भी इसमें करना है, कई बार हमें बना बनाया मिल जाएगा। ठीक है, उसके अलावा आपको ये तीन चीज़ों में से कोई भी जो पूछी जाएगी वो आपको निकालनी है। अब कैसे निकालनी है, कैसे क्वेश्चंस करने हैं, उसको अगले क्वेश्चंस हम कर लेते हैं एक्सरसाइज के, ताकि उससे आपको क्लियर हो जाएगी किस तरह से आप इनको फार्मूले को यूज़ कर पाओगे। तो अब यहाँ पर जो एक्सरसाइज है उस पर अगर हम चलें तो सबसे जो पहला क्वेश्चन है हमारे पास, पहला क्वेश्चन है, कहता है कि एक boy, a boy throws a coin, he is to receive two rupees for getting a tail. मतलब एक लड़का एक कॉइन को थ्रो करता है, थ्रो क्या करना है मतलब टॉस करना है, फेंकेगा तो नहीं। अगर वो टॉस करेगा तो टॉस करने पर उसे दो रुपये मिलते हैं अगर टेल आता है। ठीक है, कॉइन को टॉस किया, टॉस करने पर क्या आ गया, टेल आ गया। टेल आते क्या हुआ भैया, दो रुपये मिल गए। ठीक है, बड़ी खुशी की बात है। And ten rupees for getting head, लेकिन उससे ज़्यादा खुशी की बात है कि हेड आ जाए, क्योंकि हेड आने पर कितने रुपये मिलेंगे, दस रुपये मिलेंगे भाई, दस रुपये। तो टेल आने पर दो रुपये मिल रहे हैं, हेड आने पर दस रुपये मिल रहे हैं। आपको क्या बताना है, mean receipt, find his expectation mean receipt, यानी जो उसको पैसे मिल रहे हैं उसका मीन आपको फाइंड करना है। तो अब यहाँ पर हो क्या रहा है, अब यहाँ पर दो सिचुएशन आपके पास आ रही है। कॉइन को जब टॉस किया जा रहा है तो कॉइन को टॉस करने पर या तो टेल आता है या हेड आता है, लेकिन उसके आने पर हो क्या रहा है, आपको मीन किसका निकालना है, मीन निकालना है आपको find his expectation mean receipt, यानी जो वो पैसे उसको मिल रहे हैं, एक बार दो रुपये मिल रहे हैं, एक बार दस रुपये मिल रहे हैं, उसका मीन क्या है। तो यानी एक्स की वैल्यू यहाँ पर क्या है, एक्स किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एक्स रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर पैसे को। अब पैसा कितना मिल रहा है, या तो दो रुपये मिल रहे हैं या दस रुपये मिल रहे हैं। तो जो एक्स है, एक्स की वैल्यू क्या है यहाँ पर, एक्स की वैल्यू है टू या फिर टेन। अब एक्स की वैल्यू टू कब होगी, यानी उसे दो रुपये कब मिलेंगे, तो उसकी Probability निकालते हैं। तो उसको दो रुपये जो मिलने के चांस है, दो रुपये मिलेंगे तब जब उसके बाद टेल आएगा। और टेल आने के चांस कितने होते हैं, जब एक बार आप कॉइन को टॉस करते हैं तो टेल आने के चांस कितने होते हैं भाई, वन बाई टू होता है ना, टेल का भी वन बाई टू, हेड का भी वन बाई टू, क्योंकि फेयर कॉइन है। तो यहाँ पर इसकी Probability बनी वन बाई टू, और टेन आने के जो चांस है वो भी वन बाई टू है, क्योंकि हेड आने पर आपको टेन मिलेगा। तो ये बनेगा इसका डिस्ट्रीब्यूशन। अब डिस्ट्रीब्यूशन आपने बना दिया, अब पूछ रहा है आपसे एक्सपेक्टेशन। जैसा भी हमने फार्मूला में पढ़ा, एक्सपेक्टेशन का फार्मूला क्या होता है कि आपको एक्स आई और पी आई दोनों को मल्टीप्लाई करना है, two into one by two plus ten into one by two. तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे वन आएगा, यहाँ पर सॉल्व करेंगे फाइव आएगा, यानी जो मीन रिसिप्ट है यानी एक्सपेक्टेशन है वो आ गया सिक्स रुपीज़। ठीक है, अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर हम चलें, नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन, जो सेकंड क्वेश्चन है हमारे पास उसमें आपको दिया हुआ है कि game at a school fair cost rupees ten. School fair में एक गेम लगा हुआ है जिसकी कॉस्ट है ten rupees with a price of rupees fifty, और प्राइस उस पर पचास रुपये का प्राइस है। भाई टिकट जो है, टिकट कितने की है, दस रुपये की टिकट है, लेकिन प्राइस कितना मिल रहा है आपको, पचास रुपये मिल रहा है। खेलना बनता नहीं बनता, दस रुपये दस रुपये देकर पचास रुपये कमाने का मौका मिल रहा है। If the probability of winning is one by ten, लेकिन ये बड़ी चिंता वाली बात है, ये बड़ी चिंता वाली बात है। आप खुश मत होना कि दस रुपये दे के आपको पचास रुपये जीतने का मौका मिल रहा है, क्योंकि मौका आपके पास बराबर नहीं है। क्यों बराबर नहीं है? वही वो चीज़ वो पूछ रहा है कि is it a fair game, क्या ये गेम फेयर है? नहीं, बिल्कुल धोखा दिया जा रहा है आपको, बिल्कुल गेम फेयर नहीं है। क्यों फेयर नहीं है? क्योंकि आपके जीतने की Probability वन बाय टेन है। जीतने की Probability वन बाय टेन है, यानी दस में से एक चांस जीतने का है, नौ चांस हारने के हैं। तो भाई सोच समझ के पैसे लगाना, नहीं तो दस रुपये बर्बाद हो जाएंगे। पचास रुपये के चक्कर में कहीं पता लगे दस रुपये पॉकेट में थे वो भी ख़त्म हो गए। ठीक है, तो यहाँ पर ये कह रहा है कि फेयर गेम नहीं है, फेयर गेम नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है फेयर गेम। क्यों नहीं है? क्योंकि आपके पास जीतने के चांस कम है। ठीक है, अगर जीतने और हारने के चांस बराबर बराबर हो, जैसे कॉइन को टॉस करते हैं, जब भी कोई गेम स्टार्ट होता है कॉइन को हम टॉस करते हैं। अब क्यों करते हैं टॉस? क्योंकि भाई दोनों के पास बराबर चांस होता है, चाहे हेड आ जाए चाहे टेल आ जाए, तो इसलिए दोनों के पास इक्वल चांस होता है, तो वहाँ पर फेयर गेम होता है। लेकिन यहाँ पर फेयर गेम नहीं है, यहाँ पर आपके पास जीतने के चांस है वन बाय टेन, हारने के चांस है नाइन बाय टेन। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया is it a fair game, तो आप लिखेंगे no it is not a fair game, it is not a fair game. ठीक है, बहुत चालाकी की जा रही है आपसे। ठीक है, because probability of winning is less than probability of losing. ठीक है, दोनों के पास इक्वल चांस नहीं है, या फिर आप ये कह सकते हो because probability of winning and probability of losing is are not equal. ठीक है, जैसे भी आप एक्सप्लेन करना चाहें वैसे आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, लेकिन पैसे सोच समझ के लगाना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो थर्ड में तो आपको डाटा देखो बना बनाया दे रखा है, सीधा मीन निकालना है। तो मीन निकालने का जो तरीका है, जैसा अभी अभी हमने फार्मूला पढ़ा, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे मल्टीप्लाई। अब बचा क्या? जीरो को इससे मल्टीप्लाई करोगे जीरो आएगा, वन को इससे मल्टीप्लाई करोगे वन बाई टू आएगा, टू को इससे मल्टीप्लाई करोगे फोर बाई फाइव आएगा। एलसीएम लो, एलसीएम आ गया टेन, यहाँ पर आ गया फाइव, यहाँ पर आ गया eight, five plus eight thirteen upon ten, यानी आंसर आ गया आपका वन पॉइंट थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। फोर्थ में भी आपको बना बनाया दे रखा है, मीन निकालना है, मीन को डिनोट किया हुआ है म्यू से, वेरिएंस निकालना है। ठीक है, ये सिग्मा स्क्वायर आएगा for the following probability distribution. यहाँ पर दोनों चीज़ आपसे निकाल पूछी गई है, तो ये वाला क्वेश्चन कर लेते हैं। ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन, चलिए मीन निकालो पहले। तो मीन निकालने के लिए क्या था हमारे पास, ई एक्स। ठीक है, यहाँ पर म्यू लिखा हुआ है तो म्यू से भी डिनोट कर देना। जीरो इंटू दिस जीरो आएगा, one into one by two, one by two आ गया, two into three by ten, six by ten आया, थ्री इंटू वन बाई थर्टी यानी आ गया थ्री बाई थर्टी।
ये आ गया वन बाई टेन। तो आपके पास जो टर्म आई आपके पास एक तो वन बाई टू है, एक सिक्स बाई टेन है और एक वन बाई टेन है। एलसीएम लेते हैं, टेन एलसीएम आ जाएगा, इधर आ जाएगा फाइव, इधर आ जाएगा सिक्स, इधर आ जाएगा वन, तो five plus six eleven plus one twelve by ten, यानी मीन आ गया आपके पास वन पॉइंट टू। ठीक है, अब उसके बाद निकालना है आपको वेरिएंस। तो वेरिएंस का फार्मूले में क्या था, वेरिएंस के फार्मूले में क्या था कि आपको निकालना पड़ेगा पहले E X square minus E X का होल स्क्वायर। तो जो E X square, X square कैसे निकालेंगे भाई, एक्स का स्क्वायर करना है और उसको Probability से मल्टीप्लाई करना है। तो जीरो का स्क्वायर करना है और इसको मल्टीप्लाई करना है वन बाई सिक्स से, फिर वन का स्क्वायर करना है, मल्टीप्लाई करना है उसको वन बाई टू से, उसके बाद फिर टू का स्क्वायर करना है, उसको मल्टीप्लाई करना है थ्री बाई टेन से, फिर थ्री का स्क्वायर करना है, मल्टीप्लाई करना है वन बाई थर्टी से। ये बनेगा आपका ई एक्स स्क्वायर। इसमें से माइनस करना है आपको ई एक्स का होल स्क्वायर, ई एक्स मतलब मीन, तो मीन कितना निकला वन पॉइंट टू, तो वन पॉइंट टू का स्क्वायर आपको करना है माइनस। अब इसको आप सिंप्लीफाई करो, देखो यहाँ से तो जीरो आएगा, यहाँ से वन बाई टू आएगा, ये जीरो आ गया, वन बाई टू, इधर से करोगे फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व अपॉन टेन, इधर से करेंगे नाइन अपॉन थर्टी, एक थ्री से कैंसिल ही कर देते हैं, तो ये रह जाएगा आपके पास थ्री अपॉन टेन। ठीक है, माइनस वन पॉइंट टू का स्क्वायर करते हैं तो वन पॉइंट फोर फोर। अब यहाँ पर एलसीएम लेंगे, टेन टेन एलसीएम लेंगे तो इधर आएगा आपके पास फाइव, और यहाँ पर दोनों के नीचे टेन टेन है तो ऐसे रहेगा ट्वेल्व प्लस थ्री, इधर से आ गया माइनस वन पॉइंट फोर फोर, पाँच और बारह सत्रह और तीन बीस, तो यहाँ पर आ गया two, two minus one point four four, ten minus four six और नाइन माइनस फोर फाइव, तो आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव सिक्स। ये बन जाएगा आपके पास वेरिएंस। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में फिफ्थ क्वेश्चन में कहता है आपसे कि the probability distribution of a random variable X is given below, ये आपको दे दिया, के की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। अब जो Probability Distribution वाला कंसेप्ट था उसमें हमने एक चीज़ डिस्कस की थी कि इसका जो टोटल होता है, जितनी भी Probability आपको दे रखी है, इसका अगर आप टोटल करेंगे तो किसके बराबर आना चाहिए, टोटल इसका आना चाहिए वन के बराबर। ठीक है, अब यहाँ पर देखो इनका टोटल करेंगे के और के, टू के तो ये बन गया और थ्री के स्क्वायर ये आ गया, तो थ्री के स्क्वायर प्लस में two K should be equals to one. One को आप इधर ले आओ अब यहाँ लाने के बाद आप इसको कर दो स्प्लिटिंग मिडल टर्म से फैक्टर बनाओ, तो एक फैक्टर तो आपके पास बनेगा थ्री और एक फैक्टर बनेगा माइनस के। थ्री के कॉमन निकाल देते हैं, k plus one minus one common k plus one. तो एक फैक्टर आ गया थ्री के माइनस वन, एक फैक्टर आ गया के प्लस वन। तो यहाँ से के की वैल्यू निकालोगे वन बाई थ्री आएगी, इधर से के की वैल्यू निकालोगे माइनस वन आएगी। के की वैल्यू माइनस वन जो है ये एग्जिस्ट नहीं करेगी। क्यों नहीं करेगी? क्योंकि के अगर आपने माइनस में पुट कर दिया तो Probability क्या बन जाएगी भाई, माइनस में हो जाएगी ना, और Probability क्या माइनस में हो सकती है? बिल्कुल भी नहीं हो सकती ना। तो इसलिए के की इक्वल्स टू माइनस वन को आप नेगलेक्ट कर देंगे, के की वैल्यू सिर्फ रही हमारे पास वन बाई थ्री। अब आगे कहता है डिटरमाइन द मीन. तो मीन के लिए क्या करना है? मीन के लिए हम जो अब तक करते आ रहे हैं इन इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई, तो करो इनको मल्टीप्लाई, फिर बाद में के की जगह वैल्यू पुट कर देंगे, या पहले पुट करना चाहो पहले भी कर सकते हो। जैसे आपको पता है कि वन बाई थ्री है तो आप यहाँ पर सीधा वन बाई थ्री डाल दो टेबल में, और इधर के का स्क्वायर है तो वन बाई नाइन हो गया, इधर टू के का स्क्वायर है तो टू बाई नाइन हो गया, और इधर वन बाई थ्री आ गया। तो आप पहले भी डाल सकते हो वैल्यू, या फिर आप सॉल्व करके बाद में वैल्यू डाल दो, जैसा आप कंफर्टेबल फील करते हो वैसा कर सकते हो। तो अब हमने वैल्यू डाली है तो सीधा मल्टीप्लाई करते हैं, जीरो पॉइंट फाइव को थ्री से करेंगे तो zero point five upon three plus one से इसको करेंगे तो one upon nine, one point five को टू से मल्टीप्लाई करेंगे आ जाएगा थ्री अपॉन नाइन, और यहाँ पर करेंगे टू अपॉन में थ्री। ठीक है, इसका भी डेसिमल आप हटा देते हैं तो ये बनेगा आपके पास one by six, one by nine, ये वन बाई थ्री और ये टू बाई थ्री। एलसीएम लेंगे तो आपके पास आ जाएगा एटीन, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, नाइन टू ज़ा एटीन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन और सिक्स टू ज़ा twelve. Twelve plus six eighteen, eighteen plus five twenty three, तो ये आ गया ट्वेंटी थ्री अपॉन में एटीन। ठीक है, आप फ्रैक्शन में छोड़ना चाहो फ्रैक्शन में छोड़ सकते हो, अगर आप डेसिमल में निकाल के रखना चाहो तो डेसिमल में रख सकते हो, पर कोई ज़रूरत नहीं है डेसिमल में। ठीक है, पंगा मत लेना, इससे बढ़िया है कि आप बस फ्रैक्शन में छोड़ दो। अगर वैल्यू पहले से ही डेसिमल में है तो ठीक है कि आप आंसर डेसिमल में दे दो, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। सिक्स क्वेश्चन में भी आपको सेम काम करना है। ठीक है, सी की वैल्यू निकालनी है वैसे ही, फिर उसका मीन निकालना है। मीन निकालने के बाद ये P I X I square आपको दे रखा है फोर्टीन, इससे आपको वेरिएंस फाइंड करना है। अब वेरिएंस फाइंड करने के लिए जो फार्मूले में हमारे पास P I X I square आता है उसकी तो वैल्यू ऑलरेडी दे ही रखी है, उसकी वैल्यू ऑलरेडी दे रखी है, और मीन की आप यहाँ से निकाल ही लोगे तो मीन का स्क्वायर माइनस करना है, क्योंकि जो वेरिएंस का फार्मूला होता है, वेरिएंस के फार्मूले में क्या आएगा, वेरिएंस का फार्मूला हम ऐसे लिखते हैं ना, ई एक्स का स्क्वायर। बस मैं ये फार्मूला समझा रहा हूँ, बाकी आपको खुद करना है।
यानी ये ई एक्स स्क्वायर है, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो P I X I square, और ये आपके पास sigma P I X I होता है। तो ये P I X I square इसकी वैल्यू इसने दे दी यहाँ पर 14, तो यहाँ पर आपको 14 पुट कर देना है, माइनस ये क्या बनेगा, ये बनेगा मीन। जो भी आपका मीन आएगा वो यहाँ पर पुट करना, स्क्वायर करके माइनस कर देना, उससे आपका आंसर आ जाएगा और बड़े आराम से आ जाएगा, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 7। अब यहाँ तक तो आपको Probability Distribution इसने बना के दे रखे थे, आपका काम आसान कर रखा था भाई। अब थोड़ा सा काम और मेहनत हमें करनी है, थोड़ा सा और काम करना है। अब हमें पहले यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन बनाना है। तो डिस्ट्रीब्यूशन बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक्स फाइंड करना पड़ेगा। एक्स फाइंड करने के बाद फिर उसकी Probability फाइंड करनी है। अब एक्स कैसे फाइंड करते हैं, Probability कैसे फाइंड करते हैं, पिछली दो वीडियोस में हमने काफ़ी डिटेल में कराया। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है कि एक्स कैसे फाइंड करते हैं तो उसके लिए आप पिछली दो वीडियोज़ देख सकते हैं। ठीक है, उसमें आपको समझ में आ जाएगा एक्स है क्या। तो यहाँ पर कह रहा है कि find the mean and the variance of number of head. यहाँ पर एक्स किसको रिप्रेजेंट करेगा, एक्स रिप्रेजेंट करेगा नंबर ऑफ हेड को। कितने टॉसेज हो रहे हैं, 3 tosses of a fair coin. Coin के जो टॉस हैं वो 3 बार हो रहा है। अब 3 बार कॉइन का टॉस हो रहा है तो उसमें आप सैंपल स्पेस भी बना सकते हो कि सैंपल स्पेस आपने बनाया 3 बार टॉस का, हेड हेड हेड, फिर 2 बार हेड का ये बनेगा, एक ये भी 2 बार हेड का बनेगा और एक ये भी बनेगा। एक हेड का क्या बनेगा, हेड टेल टेल। अब इस हेड को शिफ्ट करते जाओ, tail head tail, tail tail head, और लास्ट में आ जाएगा टेल टेल टेल। ठीक है, ये सैंपल स्पेस हुआ। अब आपसे कह रहा है कि यहाँ पर x रिप्रेजेंट कर रहा है, let x represent number of head. तो x की वैल्यू क्या बनेगी आपके पास, जब भी हम कॉइन को टॉस कर रहे हैं तो ये कह रहा है कि जो x है वो नंबर ऑफ हेड है, कि वह हेड कितनी बार आ रहा है। तो क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है x की, कितनी बार हेड आ सकता है। हेड हो सकता है कि एक बार भी ना आए, पॉसिबल है ना, सारे के सारे टेल आ जाएं। हो सकता है कि एक्स हेड एक बार आए, हो सकता है हेड 2 बार आए, हो सकता है हेड 3 बार आए, हो सकता है हेड 4 बार आएगा। क्या क्या आएगा 4 बार? नहीं आएगा ना, नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि टॉस तो आप 3 ही बार कर रहे हो, तो 4 हेड कैसे आ जाएंगे भाई। तो मैक्सिमम आपके पास हेड की वैल्यू आ जाएगी 3। तो एक्स की वैल्यू 0 हो सकती है, 1 हो सकती है, 2 हो सकती है और 3 हो सकती है, <clears throat> इससे ज़्यादा वैल्यू नहीं हो सकती। ठीक है, अब इसकी Probability देख लो आप क्या आ रही है। अगर हम x की वैल्यू 0 लेते हैं, 0 का मतलब है कि हेड आ ही नहीं रहा। अब हेड आ नहीं रहा, अपना आ नहीं रखा, तो आपने सैंपल स्पेस तो बना ही रखा है ना। सैंपल स्पेस से आपको पता है कि एक केस ऐसा है जिसमें हेड नहीं आता, तो इसकी Probability बनेगी 1/8।
एक हेड आता है तो उसकी Probability कितनी है, एक हेड यहाँ भी आ रहा है, यहाँ भी आ रहा है, यहाँ भी आ रहा है, तो तीन केस ऐसे आ रहे हैं कि भाई आपके पास एक हेड आ रहा है। तो दो हेड हैं, इसकी Probability भी आपके पास आएगी ये थ्री बाई एट, क्योंकि तीन बार ऐसा हो रहा है कि भाई दो हेड आ रहे हैं और तीनों के तीनों हेड आ जाएं, ऐसा एक बार हमारे पास पॉसिबल है, तो इसकी Probability बन गई वन बाई एट। डिस्ट्रीब्यूशन बन गया। अब पूछा क्या था, पूछा था इसने मीन और variance, तो mean variance तो हम निकालते ही आ रहे हैं अभी तक, तो मीन का फार्मूला लगा दो। मीन में क्या करना है आपको, zero into this, one into this, two into this और three into one by eight. LCM देखो तीनों का एट ही है, तो सीधा ऐड कर दो, three plus six nine, nine plus three twelve, तो ट्वेल्व अपॉन में एट काटोगे तो आ जाएगा थ्री अपॉन में टू। ठीक है, ऐसे ही छोड़ दो, मीन आ गया आपके पास थ्री अपॉन टू। उसके बाद अब चाहिए आपको variance. Variance निकालने के लिए पहले हम निकाल लेते हैं ई एक्स स्क्वायर। अब एक्स स्क्वायर मतलब जीरो का स्क्वायर करके मल्टीप्लाई करोगे तो क्या फ़र्क पड़ना है, जीरो यही रहना है। वन का स्क्वायर करोगे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ना, थ्री बाई एट ही आना है। हाँ, उससे आगे फ़र्क पड़ जाएगा। टू का स्क्वायर करोगे फोर आएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री का स्क्वायर करेंगे nine, nine plus one eight, और नाइन इंटू वन नाइन और डिवाइडेड बाई एट। यहाँ भी जो एलसीएम में तीनों का एट ही आएगा, तो twelve plus three fifteen, fifteen plus में नाइन कितने हो गए, ट्वेंटी फोर अपॉन में एट, तो इसकी वैल्यू आ गई आपके पास थ्री। अब निकालना क्या, हमें निकालना है variance. तो variance का फार्मूला ई एक्स का स्क्वायर माइनस ई एक्स का होल स्क्वायर। तो आपके पास जो ई एक्स निकला है, ई एक्स स्क्वायर निकला है, वो निकला है थ्री, और ई एक्स आपके पास ये था, इसका स्क्वायर कर दोगे, इसका स्क्वायर आ जाएगा नाइन अपॉन में फोर, तो कितना आएगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस नाइन थ्री, आंसर आ गया थ्री अपॉन में फोर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number eight. Question number eight में मीन भी निकालना है, variance भी निकालना है, standard deviation भी निकालना है, लेकिन उससे पहले डिस्ट्रीब्यूशन भी तो बनाना है ना। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन बना बनाया नहीं है, डिस्ट्रीब्यूशन बनाना है। क्या बनाना है, कह रहा है कि दो कार्ड आपको निकालने हैं without replacement from a well shuffled pack of 52 cards and find the mean variance and standard deviation of the number of king. Number of king आपको यहाँ पर एक्स रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, एक्स क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, X represent number of king.
तो जब कार्ड आपको दो निकालने हैं तो x की वैल्यू क्या क्या हो सकती है? X की वैल्यू जीरो हो सकती है कि जो दोनों कार्ड आपने निकाले हैं दोनों में से कोई भी किंग नहीं आया, किस्मत ही खराब है, किंग हमें मिला ही नहीं, ठीक है। या फिर एक किंग आ गया, ठीक है, या फिर ऐसा हो सकता है कि भाई दोनों के दोनों किंग अपने पास ही हैं, ठीक है, दोनों किंग आ गए। अब दो से ज़्यादा किंग हो सकते हैं क्या? कार्ड तो दो ही निकाल रहे हो ना आप, तो दो से ज़्यादा किंग कैसे हो सकते हैं? तो x की वैल्यू जीरो हो सकती है, वन हो सकती है और टू हो सकती है। अब उसके बाद इसकी चाहिए हमें Probability. अब Probability निकालने के लिए आपके पास दो तरीके हैं, या तो आप इसमें एक एक करके Probability निकालो, पहले एक कार्ड की फिर दूसरे कार्ड की, ठीक है। लेकिन उसमें क्या होगा कि आप कई बार उसमें कन्फ्यूज़न हो सकता है आपको, तो बेटर रहेगा कि इसमें आप इसका कम्बिनेशन का यूज़ करो। जो टोटल कार्ड होते हैं फिफ्टी टू, फिफ्टी टू में से चार कार्ड तो आपके पास किंग के हो जाएंगे और बाकी के फोर्टी एट कार्ड हो जाएंगे नॉन किंग, ठीक है। ये किंग है और ये नॉन किंग है। तो जब हम ये कह रहे हैं कि एक भी किंग नहीं है, ठीक है, जीरो का मतलब क्या है कि एक भी किंग उसमें नहीं है। अगर किंग आप नहीं निकाल रहे तो मतलब इस अड़तालीस कार्ड में से निकाल रहे हो, तो अड़तालीस कार्ड में से कितने कार्ड निकाल रहे हैं हम? दो कार्ड निकाल रहे हैं। तो हमारे पास ये बना forty eight C two divided by total हमारे पास कार्ड कितने हैं? टोटल तो बावन कार्ड है, निकालने तो उसमें से भी दो ही हैं, तो ये बनेगा बावन सी टू। अब इसको आप करो सिंप्लीफाई, ठीक है। इसको अगर हम सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास क्या बनेगा, फोर्टी एट सी टू का कम्बिनेशन वाला फार्मूला आप लगाओगे तो फोर्टी एट इंटू में फोर्टी सेवन, फोर्टी सिक्स कैंसिल हो जाएगा। कॉम्बिनेशन का फार्मूला आई थिंक अब तो सबको अच्छी तरह से आ गया होगा। डिवाइडेड बाय टू फैक्टोरियल यानी टू इंटू वन, यहाँ पर आ जाएगा fifty two into fifty one divided by two. Two से आप इसको कैंसिल करो, टू से आप इसको कैंसिल करो, तो आपके पास बना ट्वेंटी फोर अप इंटू में forty seven divided by twenty six into में फिफ्टी वन, ठीक है। अब इसको आप और कैंसिल करके छोटा करो, इसको हम चार से काट लेते हैं, चार से ये कटेगा, चार से तो नहीं दो से कटेगा, बारह पे दो से ये कट गया तेरह पे, ठीक है, और ये कट जाएगा तीन से, तो ये बना फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, फोर फोर जा सिक्सटीन और टू एटीन, नीचे आ जाएगा टू टू वन, ठीक है। तो इसका हमारे पास x की वैल्यू अगर जीरो है तो उसकी Probability ये है। अब उसके बाद हम दूसरा वाला केस लेते हैं जिसमें हम कहते हैं कि x की वैल्यू है हमारे पास एक। X की वैल्यू एक का मतलब है कि इसमें से एक कार्ड तो आपने किंग का निकाला और एक कार्ड आपने निकाला नॉन किंग का। तो एक कार्ड किंग का निकालेंगे तो क्या बनेगा फोर सी वन, दूसरा नॉन किंग आएगा तो फोर्टी एट सी वन। एक कार्ड किंग में से निकाला, चार किंग के होते हैं, और एक कार्ड नॉन किंग में से निकाला, नीचे आपके पास टोटल वही रहेगा।
इसको सॉल्व करते हैं, फोर सी वन को सॉल्व करेंगे तो फोर आएगा, फोर्टी एट को करेंगे तो फोर्टी एट आएगा। नीचे आपके पास ट्वेंटी सिक्स और फिफ्टी वन आया था सॉल्व करके तो यही आएगा। अब आप इसे कैंसिल करो, इसको कैंसिल कर देते हैं हम किससे, वैसे कैंसिल करो, दो से कट गया, तेरह पे कट गया, और तीन से काटेंगे इसे, तो सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू अपॉन में टू टू वन। उसके बाद फिर अगर दोनों कार्ड किंग के होंगे तो क्या बनेगा, four C two. Four C two को सॉल्व करोगे तो आएगा आपके पास सिक्स, नीचे आपके पास है फिफ्टी टू और सॉरी ट्वेंटी सिक्स और फिफ्टी वन। दो से काटेंगे, तीन से काटेंगे तो आ जाएगा वन अपॉन में टू टू वन। तो जो डिस्ट्रीब्यूशन है इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या बना, डिस्ट्रीब्यूशन बनेगा x की वैल्यू जीरो है, x की वैल्यू वन है और टू है। अब इसकी जो Probability है वो आपके पास क्या आई है, पहले वाले की आई है वन एट एट अपॉन में टू टू वन, दूसरे की आई है थर्टी टू अपॉन में टू टू वन, फिर आई है वन अपॉन में टू टू वन। अब आपसे यहाँ पर मीन भी पूछा है, variance भी पूछा है, standard deviation भी पूछा है। तो मीन हम कैसे निकालेंगे, तो मीन का निकालने के लिए जीरो से इसको मल्टीप्लाई करेंगे जीरो आ जाएगा, वन से इसको करेंगे यही रहेगा, और टू से इसको करेंगे तो ये आ जाएगा टू अपॉन में टू टू वन, तो ये बनेगा थर्टी फोर अपॉन में टू टू वन, ठीक है। और ये कैंसिल आई थिंक होगा नहीं, तो मीन की वैल्यू आ गई आपके पास, क्वेश्चन नंबर हमारे पास एट, और कैंसिल हो रहा है सेवनटीन से कैंसिल हो रहा है, सेवनटीन से कैंसिल हो जाएगा, सेवनटीन से कैंसिल हो जाएगा थर्टीन पर, क्योंकि सेवनटीन और थर्टीन को मल्टीप्लाई करके ही हमारे पास बना था टू टू वन, तो आंसर आएगा इसका टू अपॉन में थर्टीन। तो ये तो निकल गया इसका mean. variance निकालने के लिए आपको ई एक्स स्क्वायर निकालना पड़ेगा, तो इसका स्क्वायर करके इससे मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो आएगा, इसका स्क्वायर करके करोगे तो यही रहेगा, प्लस टू से इसको मल्टीप्लाई, टू का स्क्वायर करोगे फोर, फोर आ जाएगा, फोर अपॉन में टू टू वन, तो ये आ जाएगा थर्टी सिक्स अपॉन में टू टू वन। अब ये कैंसिल नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ना तो थर्टी सिक्स ना तो थर्टीन से कैंसिल होता, ना ये सेवनटीन से कैंसिल होगा। अब हमें निकालना है इसका variance. तो variance का फार्मूला हमारे पास क्या बना, E X square minus E X का होल स्क्वायर।
तो ई एक्स स्क्वायर आपके पास है थर्टी सिक्स अपॉन में टू टू वन माइनस, और ई एक्स था हमारे पास टू अपॉन थर्टीन, तो इसका स्क्वायर करेंगे आ जाएगा फोर अपॉन में वन सिक्स नाइन। अब इसका सबका आप एलसीएम लोगे तो इसका एलसीएम लेने पर आपके पास क्या बन रहा है, इसका एलसीएम लोगे तो आ जाएगा थर्टी सिक्स अपॉन में टू टू वन, तो ये हमारे पास है ही। हम्म। इसका एलसीएम आ रहा है टू एट सेवन थ्री, मतलब ये सारा एलसीएम लेके अगर आप सॉल्व करोगे तो सॉल्व करके आपके पास बन रहा है फोर हंड्रेड अपॉन में टू एट सेवन थ्री। ठीक है, ये बनेगा इसका वेरिएंस। और वेरिएंस के बाद निकालना हमें इसका standard deviation. तो standard deviation क्या होता है, वेरिएंस का स्क्वायर रूट होता है। तो इसका स्क्वायर रूट करेंगे फोर हंड्रेड का तो ट्वेंटी आ जाएगा, इसका स्क्वायर रूट कुछ होगा नहीं पूरा पूरा, तो टू एट सेवन थ्री ये का ये लिख देंगे। इसके पेयर बनाएंगे तो पेयर बना के क्या हमारे पास कुछ छोटा बनेगा या नहीं बनेगा। तो टू एट सेवन थ्री किस किस का मल्टीप्लाई करके आया था, इसके लिए हमारे पास थर्टीन इसके अंदर आएगा दो बार, thirteen into thirteen into seventeen. ठीक है, ये इसका हमारे पास पेयर बनेगा। तो थर्टीन को आप निकाल देंगे बाहर, तो ये बनेगा ट्वेंटी अपॉन में थर्टीन रूट सेवनटीन। अब जो डिनोमिनेटर में रूट सेवनटीन है आप उसको हटाने हटाने के लिए इसको रेशनलाइज कर सकते हो। रूट सेवनटीन से ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, रूट सेवनटीन से नीचे कर दो, तो ऊपर आ जाएगा आपके पास ट्वेंटी रूट सेवनटीन और नीचे रूट सेवनटीन रूट सेवनटीन हो जाएगा सेवनटीन, सेवनटीन को थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा टू टू वन। तो ये बनेगा इसका वेरिएंस। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन पर। इसका स्क्रीनशॉट आप लेना चाहें ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में नाइन में कह रहा है कि an urn contain five red and two black ball. ठीक है, इसका मैं सिर्फ आपको Probability Distribution समझा रहा हूँ, बाकी का काम आप उसमें खुद कर लेना। ठीक है, पांच रेड हैं आपके पास और दो ब्लैक बॉल हैं, दो बॉल आपको उसमें से निकालनी है without replacement. Find the probability distribution of the black ball. अब यहाँ पर जो एक्स किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ब्लैक बॉल को रिप्रेजेंट कर रहा है। उसके बाद आपको मीन निकालना है और वेरिएंस निकालना है। तो आप क्या करोगे, यहाँ पर एक्स, एक्स की वैल्यू क्या होगी, जब दो दो बॉल आप निकालने वाले हो तो बॉल हो सकता है एक भी ब्लैक ना निकले, एक ब्लैक निकल जाए या फिर दो ब्लैक निकल जाए। अब इनकी निकालते हैं Probability. अब जीरो का मतलब है कि ब्लैक बॉल निकल ही नहीं रही। अब ब्लैक बॉल नहीं निकल रही है तो कौन सी निकल रही है, तो दूसरी वाली बॉल है वो निकलेगी। दूसरी कौन सी है, दूसरी हमारे पास रेड बॉल। तो पांच रेड बॉल थी, पांच में से हमने कोई दो बॉल निकाल ली। टोटल कितनी बॉल है आपके पास, सेवन। नीचे हमेशा टोटल आएगा सेवन सी टू। इसको सिंप्लीफाई कर देंगे, फाइव सी टू का मतलब हो जाएगा टेन और सेवन सी टू का मतलब हो जाएगा ट्वेंटी वन।
फिर हम वन के लिए निकालेंगे तो वन का मतलब है कि एक ब्लैक और एक रेड ऐसे निकल रही है। तो हमारे पास रेड बॉल थी पाँच, उसमें से एक बॉल निकल जाएगी और ब्लैक थी हमारे पास टू, उसमें से एक निकल जाएगी, नीचे आएगा सेवन सी टू, ये फाइव ही रहेगा, ये टू आएगा। सेवन सी टू का मतलब हो गया आपके पास ट्वेंटी वन, तो ये भी आ गया टेन अपॉन में ट्वेंटी वन। उसके बाद टू, टू का मतलब है कि दोनों की दोनों रेड बॉल निकल रही है, रेड सॉरी ब्लैक बॉल निकल रही है। ब्लैक बॉल है कितनी आपके पास, दो ही तो ब्लैक बॉल है, तो दोनों में से दोनों ब्लैक बॉल निकाल दी, तो टू सी टू की वैल्यू होती है वन अपॉन में ट्वेंटी वन। तो ये इसका Probability Distribution बनेगा। फिर आपको इसको टेबल में डाल के फिर मीन और वेरिएंस जैसे फार्मूला हम यूज़ कर रहे हैं उसी तरीके से आप फार्मूला इसमें लगा देना, ठीक है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर। टेन क्वेश्चन भी इसी तरीके का ही है, इसमें भी आपको बॉल निकाल आ, मार्बल निकालने हैं, ठीक है। ये भी आप ट्राई करेंगे एक बार। क्वेश्चन नंबर देखिए इसमें क्या क्या चीज़ें निकालनी है, निकालनी तो वही सब है, चलो इसको हम कर लेते हैं। ये कह रहा है कि from a lot of six item, छः आइटम हमारे पास है, उसमें से दो डिफेक्टिव आइटम है। दो डिफेक्टिव आइटम का मतलब हो गया चार नॉन डिफेक्टिव है, ठीक है। दो डिफेक्टिव है और चार नॉन डिफेक्टिव है। A sample of four item is drawn, हमें उसमें से चार आइटम निकालने हैं। टोटल हमारे पास छः है, छः में से हमें निकालने चार है। Without replacement, if the random variable x denote the number of defective item in the sample, find the probability distribution of x. अब आपको चार आइटम निकालने हैं। X किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? X represent, X represent number of defective item. तो x की वैल्यू क्या आएगी आपके पास? X की वैल्यू हो सकता है जीरो हो, तो जीरो का मतलब है कि उसमें एक भी डिफेक्टिव आइटम नहीं निकलेगा, सारे के सारे नॉन डिफेक्टिव निकलेंगे। अब नॉन डिफेक्टिव कितने हैं आपके पास? चार हैं, तो चारों के चारों नॉन डिफेक्टिव निकल गए, तो उसकी Probability क्या बनी आपके पास? फोर सी फोर, चार ही निकालने ना आपको, डिवाइडेड बाय टोटल कितने आइटम है हमारे पास? छः, छः में से हमें निकालने हैं चार, तो फोर सी फोर को सॉल्व करेंगे तो आएगा वन, और सिक्स सी फोर को सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा आपके पास फिफ्टीन, ठीक है। तो इसकी Probability आ गई हमारे पास वन अपॉन में फिफ्टीन। उसके बाद हम चलते हैं फिर वन पर। अगर आपके पास एक डिफेक्टिव आइटम निकल रहा है तो एक डिफेक्टिव, डिफेक्टिव आइटम है कितने हमारे पास? दो हैं, तो दो डिफेक्टिव आइटम में से एक डिफेक्टिव निकलेगा और बाकी के जो तीन है वो नॉन डिफेक्टिव निकलेंगे। वो कहाँ से निकलेंगे? चार नॉन डिफेक्टिव है हमारे पास, उसमें से तीन आपने ले लिए, टोटल वही रहेगा आपका। टू सी वन को सॉल्व करेंगे टू आएगा, फोर सी थ्री को सॉल्व करेंगे फोर आएगा, और नीचे आपके पास फिफ्टीन आएगा, तो ये बनेगा एट अपॉन फिफ्टीन।
ठीक है, उसके बाद फिर हम लेते हैं टू। अगर दो डिफेक्टिव आइटम आपको निकालने हैं तो डिफेक्टिव आइटम कितने आपके पास, दो हैं, तो दोनों में से दोनों डिफेक्टिव आइटम आ गए। ठीक है, लेकिन टोटल आइटम तो चार निकालने थे ना, तो बाकी के जो चार नॉन डिफेक्टिव थे उसमें से आपने दो निकाल दिए। टू सी टू का मतलब वन होता है, फोर सी टू का मतलब हो जाएगा आपके पास सिक्स, तो ये जाएगा सिक्स अपॉन में फिफ्टीन। उसके बाद लेते हैं तीन, तीन डिफेक्टिव आइटम हो सकते हैं। अब डिफेक्टिव आइटम तो यहाँ पर दो ही हमारे पास, तो तीन निकाल कैसे सकते हैं, तो पॉसिबल ही नहीं है। तो इसका मतलब इसकी Probability आएगी ज़ीरो। अगर हम चार डिफेक्टिव आइटम लेंगे तो फिर बात वही है कि चार डिफेक्टिव आइटम है ही नहीं हमारे पास, डिफेक्टिव आइटम ही टोटल हमारे पास दो हैं, तो चार तो निकल ही नहीं सकते, तो इसकी Probability भी आएगी ज़ीरो। तो हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन क्या बना, डिस्ट्रीब्यूशन बन गया हमारे पास। अगर हम x की वैल्यू लेते हैं, x की वैल्यू अगर जीरो लेते हैं तो Probability आ गई वन अपॉन फिफ्टीन। एक्स की वैल्यू अगर हम वन लेते हैं तो Probability आ गई एट अपॉन फिफ्टीन। एक्स की वैल्यू टू लेते हैं तो आ गई सिक्स अपॉन फिफ्टीन। बाकी दोनों जीरो आ रही हैं तो उसको आप यहाँ मेंशन करो या मत करो, अगर आप चाहते हो मेंशन करना तो कर दो, नहीं कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, यहाँ तीन और यहाँ चार, Probability एन की ज़ीरो। तो इसको ज़रूरी नहीं है कि आप जीरो वाले को मेंशन करो, कर दोगे तो कोई गलत नहीं है। ठीक है, तो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन तो बन गया, पहला पार्ट हो गया। अब कह रहा है इसका मीन निकालो, फिर कह रहा है वेरिएंस निकालो। चलो जी पहले मीन निकालते हैं। तो मीन के लिए आप जीरो से इसको मल्टीप्लाई करोगे जीरो आ जाएगा, वन से इसको मल्टीप्लाई करोगे एट अपॉन फिफ्टीन और टू सिक्स ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन, तो twelve plus eight twenty upon fifteen, पाँच से इसे काट देते हैं तो आंसर बना फोर अपॉन थ्री। इनको करने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि वो ज़ीरो आएगा। उसके बाद अब निकालना है वेरिएंस। वेरिएंस निकालने के लिए पहले हम निकाल लेते हैं, ये सेकंड पार्ट था, ये थर्ड। वेरिएंस निकालने के लिए पहले निकाल लेते हैं ई एक्स स्क्वायर। तो ई एक्स स्क्वायर का मतलब जीरो का स्क्वायर करके मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो ही रहना है, वन का स्क्वायर करके मल्टीप्लाई करोगे तो भी ये वन आएगा, ये तो जीरो आएगा और ये आ जाएगा वन को इससे मल्टीप्लाई करेंगे एट अपॉन फिफ्टीन। टू का स्क्वायर करेंगे आ जाएगा फोर, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, तो twenty four plus eight thirty two upon में फिफ्टीन। अब निकालो वेरिएंस। तो वेरिएंस का जो फार्मूला है उसमें जब हम वैल्यू डालेंगे तो ई एक्स का स्क्वायर आ गया आपके पास थर्टी टू अपॉन में फिफ्टीन और इसकी इसका स्क्वायर करेंगे तो आ जाएगा सिक्सटीन अपॉन में नाइन। इनका हम एलसीएम लेते हैं तो एलसीएम आ जाएगा फोर्टी फाइव, थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, पाँच से इसे करो तो आ जाएगा सिक्सटीन अपॉन में फोर्टी फाइव। तो ये बना हमारे पास इसका वेरिएंस क्वेश्चन नंबर इलेवन। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर।
ट्वेल्थ क्वेश्चन में कह रहा है कि two positive number are selected, two positive number are selected at random without replacement from the first five positive integer. ठीक है, जो पहले पांच पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, पहले पांच पॉजिटिव इंटीजर्स कौन से होते हैं हमारे, वन टू थ्री फोर और फाइव। अब इसमें से कह रहा है कि आपको एक एक करके नंबर निकालने हैं, दो नंबर निकालने हैं, ठीक है, दो टू पॉजिटिव नंबर, लेकिन साथ में कंडीशन एक ये दे दी कि इसने विदाउट रिप्लेसमेंट है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हमने पहला नंबर निकाला वन, तो अगला नंबर आप वन नहीं निकाल सकते क्योंकि रिप्लेसमेंट नहीं करनी है। यानी वन आपने एक बार निकाला तो वन तो वहाँ से ख़त्म, तो वन के साथ आप टू निकाल सकते हो, वन के साथ आप थ्री निकाल सकते हो, वन के साथ फोर निकाल सकते हो, वन के साथ फाइव निकाल सकते हो। ठीक है, इस तरह वन के साथ आप ये चार अलग अलग आपके पेयर बन सकते हैं। ऐसे अगर टू के साथ आप करोगे तो टू के साथ वन हो सकता है, टू के साथ थ्री हो सकता है, टू नहीं होगा, फोर भी हो सकता है और फाइव भी हो सकता है। सेम ऐसे थ्री के साथ निकालेंगे, फोर के साथ निकालेंगे और फाइव के साथ निकालेंगे। लास्ट नंबर आपका बनेगा फाइव फोर, फाइव फाइव तो बन ही नहीं सकता। तो ये आपका सैंपल स्पेस बनेगा। अब यहाँ पर क्या कह रहा है, एक्स किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एक्स कह रहा है कि denote the larger of the two number obtained. जो दो नंबर आपने निकाले हैं उसमें से जो बड़ा नंबर है वो एक्स है। अब आपने जो दो नंबर निकाले थे उसमें जीरो तो यहाँ कहीं है ही नहीं ना, जीरो तो निकालने का कोई चक्कर ही नहीं है, यानी तो एक्स की वैल्यू जीरो तो हो ही नहीं सकती। फिर हम आते हैं एक्स की वैल्यू क्या वन हो सकती है, तो वो कह रहा है कि एक्स क्या है, जो दो नंबर आपने निकाले हैं उन दोनों में से जो बड़ा नंबर है वो एक्स है। तो जब जब भी हम वन के साथ किसी को निकाल रहे हैं तो वन तो किसी से भी बड़ा नहीं होगा, वो तो बेचारा सबसे छोटा है, तो वो तो एक्स हो ही नहीं सकता, क्योंकि एक्स क्या होना चाहिए, जो दोनों में से जो नंबर बड़ा है वो एक्स है। तो बड़ा कौन सा हो सकता है, तो वन भी हमारा एक्स की वैल्यू नहीं हो सकती, एक्स की वैल्यू सबसे पहले हो सकती है हमारी टू। टू कैसे हो सकती है, जब आपने बड़े वाले नंबर की बात करी तो हमने यहाँ पर लिया टू, तो टू जो है कहाँ कहाँ पर दूसरे नंबर से बड़ा है, टू एक तो यहाँ पर बड़ा है और एक टू यहाँ पर बड़ा है, क्योंकि उसके साथ नंबर क्या है, वन है, तो वन से तो टू बड़ा ही होता है ना। तो दो केस ऐसे हैं जहाँ पर टू बड़ा है, तो इसकी Probability बनेगी टू अपॉन में टोटल कितने बनेंगे आपके पास, चार इस लाइन में, चार इसमें, चार चार चार, यानी टोटल मिलाकर बनेगा ट्वेंटी। ठीक है, अब आ जाओ थ्री, थ्री कितने से बड़ा है, थ्री बड़ा है वन से, यानी थ्री वन वन थ्री, दो तो ये केस बनेंगे। थ्री टू से भी बड़ा है तो थ्री टू और टू थ्री, यानी चार केस ऐसे बनेंगे जहाँ पर थ्री बड़ा होगा, तो फोर अपॉन ट्वेंटी। ऐसे आप फोर का निकालोगे इसके आ जाएंगे सिक्स अपॉन ट्वेंटी, और ऐसे आप फाइव का निकालोगे इसका आ जाएगा एट अपॉन ट्वेंटी। टोटल करो आठ छः चौदह चार अट्ठारह और दो बीस, यानी सम करेंगे इसका तो वन आ रहा है। काटने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन हमसे नहीं पूछा है, मीन और वेरिएंस पूछा है, तो यहाँ काटा पीटी मत करो, आसान पड़ेगा आपको। तो मीन निकालते हैं, मीन मतलब ई एक्स, तो उसके लिए इनको मल्टीप्लाई करना है फोर अपॉन ट्वेंटी, ठीक है। अभी कुछ काटने की ज़रूरत नहीं है। Twelve upon twenty, twenty four upon twenty और फोर्टी अपॉन में ट्वेंटी। अब काटा हमने क्यों नहीं, क्योंकि डिनोमिनेटर सबका सेम है, डायरेक्टली हम ऐड कर देंगे। अगर आप काटा पीटी करोगे तो फिर एलसीएम लोगे, फिर डिवाइड करोगे, फिर मल्टीप्लाई करोगे, क्यों काम बढ़ाना अपना, ठीक है। अगर डिस्ट्रीब्यूशन पूछा होता तो आपको स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लिखना है। चालीस ये हो गया और देखो चौबीस और चार अट्ठाईस, अट्ठाईस और तीस और दस चालीस ये हो गया, चालीस चालीस अस्सी और बीस से काटोगे तो मीन आ गया इसका फोर, ठीक है। अब निकालते हैं variance. variance के लिए पहले आप निकालो ई एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पर भी कुछ काटा पीटी नहीं करनी, एक्स का स्क्वायर करना है, दो का स्क्वायर हो गया चार, चार को करो इससे मल्टीप्लाई तो चार दूनी आठ। फिर अगला नंबर है थ्री, थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन, नाइन फोर जो थर्टी सिक्स, यहाँ पर करेंगे फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्सटीन सिक्स नाइन्टी सिक्स, फाइव का square twenty five, twenty five eight ज़ा टू हंड्रेड। अब यहाँ पर भी जो डिनोमिनेटर सबका सेम है तो डायरेक्टली ऐड कर दो, तो नाइन्टी सिक्स और थर्टी फोर, थर्टी सिक्स ये कितना हो गया, नाइन्टी सिक्स प्लस में four hundred, one thirty two, one forty, one forty ये आ गया और टू हंड्रेड ये है, तो कितना आ गया थ्री फोर्टी आ गया आपके पास। सेवनटीन पे ये कैंसिल। तो अब आप निकालना है आपको variance, तो variance के लिए आपको रखना है ई एक्स का स्क्वायर और फिर ई एक्स का होल स्क्वायर। तो ये तो आया आपके पास सेवनटीन और ई एक्स आया था हमारे पास फोर, उसका स्क्वायर करेंगे तो आ जाएगा सिक्सटीन, माइनस करेंगे तो आ जाएगा वन, तो इस तरह variance आ जाएगा वन। और इसी क्वेश्चन के साथ ही ये जो एक्सरसाइज है वो हमारी फिनिश हो गई है। आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। जो एक दो क्वेश्चन मैंने स्किप करें उसको आप करके देखना, बड़े आराम से निकल जाएंगे। कंसेप्ट को अगर आपने समझ लिया होगा तो, नहीं समझा होगा तो वीडियो को एक बार दोबारा देखना, कंसेप्ट समझना, फिर भी समझ नहीं आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना भाई, बता दूंगा कि कैसे करना है। ठीक है, आज की इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks to all of you.